नमस्कार, Apurva's kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ फटे हुए दूध से बने हुए एक मिठाई की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बहुत बार ऐसा होता है कि घर में दूध फट जाता है। इस फटे हुए दूध को हम कैसे यूज़ करेंगे, आज मैं आपको वही बताने वाली हूँ। ऐसी ही और रेसिपीज़ मैंने अपने चैनल में शेयर किया हुआ है, आप जाकर देख सकती हैं। आज हम बनाएंगे फटे हुए दूध से Rashmalai Sandesh या रसमलाई बर्फ़ी। बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बनकर तैयार होगी, आप इसे ट्राई ज़रूर करें। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाना कैसे है। यहाँ मैंने छेना ले लिया है और grinding jar में डालकर हम इसका पेस्ट बना लेंगे। तैयार इस पेस्ट को एक kadhai में डाल देना है। ये 1 कप छेना का पेस्ट है, इसे अच्छे से मिक्स करें। फ्लेम को अभी लो रखें। छेना को kadhai में फैला देने के बाद अब हम इसमें हाफ कप milk powder डालेंगे और 4 से 5 चम्मच चीनी का पाउडर, और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें। थोड़ी देर तक इन्हें पकाएं। अब हम इसमें khoya डाल देंगे। khoya डाल देने के बाद फिर से इसे मिला लेना है और थोड़ी देर तक और इसे पकाएं। अभी हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये थोड़ी सी ड्राई ना हो जाए। आप देख सकती हैं हमारा ये मिक्सचर तैयार है। इसे ठंडा करने के लिए एक plate में निकाल लेना है। जब ये बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो जाए तब हम इसमें इलायची पाउडर डालेंगे और हाथ से इसे अच्छे से मैश करेंगे। इस तरीके से अपने हथेली की मदद से इसे मैश करते जाए तब ये बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होगा। अब हम इसमें 10 से 15 ड्रॉप Rose essence और Dry Rose petals डालकर फिर से इसे मैश करेंगे। तैयार इस dough से थोड़ा सा पोर्शन हटाकर साइड रख लेना है और अब हम इसमें 10 से 15 ड्रॉप keshri food colour और थोड़े से केसर डालकर फिर से इसे मिक्स करेंगे। हमारा केसरी रंग का जो रसमलाई का dough है ये तैयार है। दोनों dough तैयार है तो इस दोनों में थोड़ा-थोड़ा और दूध डालकर मैंने इन्हें थोड़ी देर और गूंथ लिया था। अच्छे से इन्हें मैश कर लेने के बाद अब हम हमारा जो संदेश है इसे बनाना शुरू करेंगे। इसके लिए मैंने एक cookie cutter लिया है। अगर आपके पास cookie cutter नहीं है आप अपने हिसाब से इन्हें कोई भी शेप दे सकती हैं। Cookie cutter में मैंने ghee लगा लिया है, साथ ही plate में भी अच्छे से ghee लगा दिया है। अब जो वाइट वाला dough है उससे थोड़ा सा एक पोर्शन निकाल कर हम cookie cutter में रखेंगे। वैसे ही जो केसरी कलर का dough है उससे भी थोड़ा सा निकाल कर cookie cutter में डालें, हाथ से प्रेस करें, शेप दे दे और cookie cutter को हटा ले। आप देख सकती हैं काफ़ी अच्छा सा शेप आया है। बहुत ही सुंदर देखने में ये हमारा Rashmalai Sandesh लग रहा है। तैयार है हमारा Rashmalai Sandesh. ऐसे ही हम बाकी के संदेश को भी बना लेंगे। ये रेसिपी हमारी रेडी है। फटे हुए दूध के छेने से बनी हुई ये मिठाई की रेसिपी आपको कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। आप चाहें तो ये सेम रेसिपी को फॉलो करते हुए फ्रेश छेना या फ्रेश पनीर लेकर भी अगर आप चाहें तो इस सेम रेसिपी को बना सकती हैं। तैयार है हमारा Rashmalai Sandesh. आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं और वीडियोज़ अच्छी लग रही हैं तो बस वीडियो देखकर चले ना जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दे ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर लें। Thank you, thanks for watching.